जी नमस्कार स्वागत है आप सभी के एंटीचिंग के इस यूटूब फैमिली में आज शासन वेवस्था को देखते हुई या परसासन के आदेशा अनुसार संस्थान को बंद रखा गया है आज और कल लेकिन आप लोग का परिच्छा है तो फिर भी जो शासन परसासन है उसका नुसार हमको तो काम कर नहीं होगा वरना अगर इस इस्तिती में किसी भी तरह के घटना आप लोग के साथ होती है ठंड के कारण और कोचिंग आने जाने के करम में तो उसका जिम्मेदार आप सभी जानते हैं कि कोचिंग संचाला कोचिंग निंदे सक होता है इसके तथ हमको इस कारण वरस से कोचिंग संस्थान को बंद करना परा है अस्तागित करना परा है लेकिन फिर भी हम आज ग्रूप में आपको स सिक्षन का लाग एक नोट्स डाले हैं उसको आपको स्वल्व करना है रूकना नहीं है क्योंकि समय बहुत कम है और हम चाहते हैं कि आप जो है हमेशा हमेशा जो है इस आठाइस जन्वरी के लिए स्टीटी परिच्छा के लिए रिगुलर डेडिकेटेड रहे और इस पर ओफलाइन ओनलाइन जो भी होता है हम आपके लिए करते ही है तो उसी के सब एक्स में आज हम एक लेक्चर लेके आपके सामने आया है जो इंडियन पॉलिटी से सम्बंदित होगा और भरतिये राजनीतिक के संदर्म में हम बात करेंगे कुछ तो इस टार्ट करते हैं और आपके सामने सबसे पहले तो बात यह है कि आप सभी जानते हैं कि 80 परतित्य सवाल देखी एक बात और बताना चाहें आप लोगो कि जो लोग कोचिंग में नहीं पहुँच पा रहा है या कोचिंग से दूर हो जा रहा है या उनको समय की प्रोब्लम है समस्या है दिक्कत है या जो लोग कोचिंग से जुड़े हुए भी है अगर ये दो तीन दिन का आपको छुटी मिला है तो इसके लिए छुटी में ही नहीं बलकि आपको हमेशा के लिए मेही बात क्लास में भी हमेशा कहते हैं कि आपको अन बूक को अभी छोड़ना है और एस्पेसली आपको छे से लेकर के बारत तक का जो ACRT बुक है अर्थात बिहार सरकार पब्लिकेशन है इसको बिहार बोड का बुक बोलते हैं तो बिहार बोड का जो सरकारी बुक आता है उसको आप फोलो कीजिए उसको पढ़िए और उसको स्वाय अध्यान कीजिए जो भी सब्जेक्ट है आपका हिस्ट्री है, पॉलिटी है, जो भी अपना-पना सब्जेक्ट लेकर उस बिहार सरकार वाले बुक को सबसे पहले आप एक बड़ पढ़ जाईए अगर आप उसको पढ़ गए हैं अच्छी तरह से अध्यान कर लिए हैं तभी आप दूसरे बुक पर दूसरे किताब पर या मार्केट के किसी भी अन्य बुक पर 答 धियान दे यानि कि प्राथमिक्ता आपको सबसे पहले बिहार सरकार के लिब Aaet अफ्य invites souventfollow बियुशन पर पहते हैं लेकिन बहुत लोग हमारे कोचिंग से नहीं जूर पाते हैं या समय का प्रोब्लम है, समय का दिकत है, आने जाने में समस्या है तो उनके लिए भी हम यह कहाना चाहते हैं कि आप कहीं भी रहे, बिहार सरकार का जो बुक है उसको फोलो कीजिए, सरकारी किताब है जो उसको फोलो कीजिए से स्टीटी में अधिकांस्ता कुशन वहीं से आने की संभावना है और आप सभी को बता देते हैं कि आपको जब हम यह नहीं कर है कि आपको दूसरा बुक नहीं परना है, दूसरा भी बुक परना है लेकिन प्राथमिक्ता आपको उसको देना है सबसे पहले उसको खतम करने के बाद ही आप किसी भी दूसरे बुक पर ध्यान दे पहले प्राथमिक्ता आपको बिहार सरकार का जो बुक है उसको दोना है, उसको परना है, उसका नोट्स बनाना है उसको understand करना है समझना है उसी के संदर में आप सभी जानते हैं कि ये टी परतिशत सवाल जो है 8, 9, 10, 11, 12 से पूछा जाएगा लेकिन 20 परतिशत एक्ष्टा रहेगा अर्थात graduate level से सम्मझ दिया आपको थोरा सा higher level का जो आपके understanding से थोरा सा उपर हो basic understanding से थोरा सा उपर हो understanding तो उसके संदर में आज हमें एक topic लेका है पॉलिटिक या भारतिय राजनितिक बिग्यान का जिसमें आपको समझाने की कोशिज कर रहे हैं उम्मीद करते हैं आपको समझ में आगा तो चलिए सुरू करते हैं जब से पहली बात है कि इसमें कहता है एकर परजात तंत्र की बात क अर्थात आम बेक्ति को अवसर मिले और सासन के किसी भी पद तक पहुँचने के लिए मतलब कि वो ऐसा सासन बेवस्था कि जिसमें जो है जिसका सासन बेवस्था बांसा नुगत नहीं होता है उस सासन बेवस्था कि किसी भी पद पर पोई भी आम जनता भी जा सकता है इस लोग तंत्र ये सभी समनार्थी सब्द हैं एक बार और सम्झाते हैं कि ऐसी सासन बेवस्था जिसके कोई भी पतपर कोई भी आम बेक्ती भी जा सकता है, अर्था वह पतवां सानूगत नहों ऐसी सासनبेवस्था को हमलोग प्रजा लोग तंत्रिया डेमोक्रेसी सिस्टम के अंध्र लेड में रखते हैं दूसरी बाद आते हैं कि आप समझने की कोशिश किजिए कि सासन बेवस्ता दो परकार के होती हैं एक तो हो गया कि एक ऺढ़ी सासन बेवस्ता और दूसरा हम कर सकते हैं अध्यक्षिय सासन वेवस्था या अध्याचात्मक सासन वेवस्था तो सबसे पहले समाजते हैं कि ये एक हरी सासन वेवस्था है क्या ये कहरी सासन वेवस्था का मतलब ये हुआ कि ये किसी राष्ट का सासन का केंद्र बिंदू ये को किसी भी राष्ट का सासन का जो केंद लगतल रागासता और दूसरा हमारे सामने संहात्मक शास्न वेवस्था का मतलब यह समझ गए कि उस सासन बेवस्था में केवल पूरे देश या परदेश का सासन बेवस्था केवल एक आदमी के हाथ में होगा वो कहलाएगा एक हरी सासन बेवस्था दूसरा माने पास आता है संगहनात्मक सासन बेवस्था तो संघात्मक सासन बेवस्ता के में राष्ट के सासन का केंदर मिंदू दो के हाथ में होता है और दो हाथ कौन सा एक तो होगा केंदर और दूसरा होगा राज्य अर्थात हमको यह समझ में आया कि एक हरी सासन बेवस्ता के अंतरगत में केंद्र और राज का कोई जीक्र नहीं है अर्थात सासन बेवस्ता को केबल यह कहीं लोग संभालेंगे उसे हम एक हरी सासन बेवस्ता कहेंगे और संगहनात्मक सासन व्यवस्था में क्या होगा कि इसमें दो जो है मतलब दो का हाथ होता है दो केंदर बिंदू रहता है सासन व्यवस्था तो अभी तक समझ मैं हमको कि एकहरी सासन व्यवस्था क्या होगा और संगहनात्मक सासन व्यवस्था क्या होगा दूसरी बात आते है कि हम लोग के सामने जो सासन वेवस्था में जो परनाली होती वो परनाली वी दो पर करके एक तो होगा हमारा अध्याचात्मक परनाली और दूसरा जो हमारा होगा वो होता है संसदिये परनाली तो अध्याचात्मक परनाली और संसदिय परनाली के बारे में थोरा से समझने की कोशिस करते हैं अध्याचात्मक परनाली क्या है कि सासन का सबसे सक्ति साली बेक्ती का चुनाओ अगर आम बेक्ती पर सीधे तोर पर करता है आम बेक्ती सीधा तोर पर करे तो वहाँ पर जो सासन बेवस्था होगा उसको हम लोग अध्याचात्मक सासन प्रणाली के नाम से जानेंगे अर्थात जो सासन का सबसे सक्ति साली बेक्ती है जैसे कि राष्टपती हो गया तो राष्टपती का चुनाओ सीधे आम आदमी के हाथ में हो मत्तब वो सासन संप्रभूता के सबसे जो स्वर्वच बेक्ती है उसका चुनाओ अगर आम बेक्ती की दोरा आम जनता के दोरा जिसमें आम जनता परत्यक्षूप से उसको चुनाओ में कर्जवाई में भाग ले रहा है तो वहाँ पर जो इस तरह की परनाली जो कहलाएगा वहीं परनाली को हम अधिया छात्मक परनाली के नाम से जानेंगे दूसरा हमारे सामने यह है संसदिय परनाली जैसे आपको एक उधारन आपको बता रहे हैं जैसे अमेरिका में तो अमेरिका में जो राश्टपती के चुनाव में भाग लेता है जबकि हमारे यहां ऐसा नहीं होता है तो वहाँ पर कौन सी बेवस्था है? अध्या चात्मक सासन बेवस्था है जिसमें सर्वोच शक्ति जो सर्वोच पद पर जो बेखती है उसके चुनआउ में आम जनता भाग लेले अध्या चात्मक सासन परनाली का लाएगा दूसरा हमारे सामने है संसदिय परनाली तो पहले लोग सब आप संसदिय परनाली जैसे हमारे यहां संसदिय परनाली में क्या होगा कि जो सर्वोच सक्ती सासन का सर्वोच सक्ती जिसमें नीत होता है उस बेक्ती का चुनाव हम आप नहीं कर सकते हैं उसमें हम आप भाग नही जिस पार्टी को ज्यादा बहुमत मिला रहता है उसको सर्वच पत्पर बैठाता है अर्था जैसे परधानमंत्री हो गया राष्ट पत्ति हो जैसे राष्ट पत्ति हो गया तो राष्ट पत्ति का चुना हम आप नहीं करते हैं या उसके चुनाव में हम भाग नहीं लेते हैं तो हमारे यहां जो वेवस्ता है वो संसदिय प्रणाली वेवस्ता है और अमेरिका में जो वेवस्ता है वो हमारा अध्याचात्मक शासन प्रणाली की वेवस्ता है सनसदिय का परनाली बेवस्ता है यहां पर कियों यहां पर सर्वत सकतिजीन में नहीं उता है उसके चुनाओं में हम आम्चंद्य ब्रगती बंब व्हासतिजमें हम शख के चिनादिय का जम इसके बाती हो के परनाली बहा पर उसको न्यूक्त किया जाता है जिसे भारत में इंग्लेंड में इंग्लेंड में भी आपको संसदिय पर्नाली व्यवस्ता है बारत में भी आपको संसदिय पर्नाली की व्यवस्ता है तो यह चीज आपको समझ में है कि परजातंत्र लोकतंत्र और डेमोक्रेसी क्या होता है एक हरी शासन ब्यवस्ता क्या है, संगनात्मक शासन ब्यवस्ता क्या है, अध्याचात्मक प्रनाली क्या है, और संसधिय प्रनाली क्या है दूसरा हमारे सामने एक टॉपिक आता है, सविधान, Constitution जिसको कहते है ति what is meaning of Constitution, Indian Constitution, अर्थात भारतिये सविधान का अर्थ या सिधा-सिधा हम लोग समझे लें कि सविधान का अर्थ ही क्या होता है तो सविधान का main जो अर्थ है, कि मतलब कानूनों का संग्रा ही, सम्जोर बिधान मतलब सब के लिए जो बीधी बिधान, जो कानून है, वो समान रहे, उसे हम सविधान के नाम से जानेंगे और तहात सिधा सीधा समाझ सकते हैं कि Constitution में आपको कानुनों का संग्रा होता है जो भी नियम कानून है वो सभी का संग्रा ही क्या कह लाएगा बताइएगा समिधान के लिए जरूरी होता जो भी जहांपर लोगतंत्र की वयवस्ता है परजातंत्र की व्यवस्ता है देमोक्रे लिखित सविधान हुआ होगा जिस जो भी नियम कानून बनाया गया है वो सभी जो एक निश्चित दास्तवेज पर लिखा हुआ रहेगा तो वैसे सविधान को हम लोग लिखित सविधान के नाम से जानेगे और और लिखित सविधान होगा कि वहाँ पर कोई लिखित दास्तवेज नहीं होगा तो उस सविधान को हम लोग और लिखित सविधान के नाम से जानेगे जैसे हमारे भारत में जो सविधान है वो लिखी थे या लिखी थे तो लिखी सविधान है क्योंकि जो भी नियम कानून हमारे Indian Constitution का बनाया गया है वो सभी कहीं न कहीं एक्ट के थुरू या अनुसूची या भाग के थुरू लिखा गया है इसलिए हमारे भारत का सविधान क् लिखित सविधान है, और कहीं कहीं का और लिखित है, जो की पुरवानुमान के अधार पर चरला या निश्चित रूप से बदलाव किया जाता है उसमें, तो वहाँ पर कोई निश्चित दास तवेज नहीं रहता है, वो और लिखित सविधान का लाता है, जैसे लिखित सवि खेद सबसे ज़्यादा भाग अनुसूची है आप जानते हैं कि सविधान के मूल जब सविधान सरचना किए गया था तो उस समय मूल सविधान में अनुछीदों के संख्या 395 थी लगबाग मूल सविधान में अभी तो बढ़ गया है अनुसुची के अगर बात करें तो 22 पहले जो अमekenूर सबिदान में कितना था, अफ अनुसूची था, अब हो गया कितना, 12 ठीक है, तो यह सब 22 भाग है, तो यह सबसे mlिष्न का सबिधान है अमारे भारत का सबिधान में लिखित सबिधान है, स्वेट जर लेंड का सभीधान अगर बात करें तो वहाँ पर भी लिखित सभीधाने है अमेरीका कड़ बिश्व का सबसे छोटा लिखित सविधान है हमारे पास 395 एक्ठ है लेकिन अमेरिका के पास मात्र 7 एक्ठ है बात करते हैं तो बिटेन उसका सबसे अच्चा उधार है आपको झेसे आप मालए जिए दूसरी बात ये है कि बिटेन का सवधान के समझ के बारे में थोरा थोरा बताती चले कि बिटेन का جो सवधान है उसको हम understand कैसे करें क्योंकि उससे बहुत सारे questions आते हैं और हम इस वीडियो में आपको यहीं बताना चाहते हैं कि जो हमारे देश का जो सासन बेवस्था है जो संसदिय परनाली बेवस्था है उसका तुलनातम का ध्यान हम कर रहे हैं इस वीडियो में अर्थात कि यहां की जो सविधान है वहां के सविधान के कैसे भीन है यहां की जो सासन बेवस्था है अन्य देशों के सासन बेवस्था से कैसे भीन है हमारे हैं कौन सी परनाली है उनके हैं कौन सी परनाली है सब graduate level के आपको 20% को एक्ष्टा question पूछा जाएगा है उसा अब इसी से सम्मंदित हैगा तो बिटेन का सविधान के समझ के बारे हैं बात करें तो सबसे प्राचीन और जीवित सविधान है बिटेन का सविधान सबसे प्राचीन और जीवित सविधान का मतलब यह हुआ कि इसमें आए दिन बदला होते रहता है मतलब परमपरा अधारी पर परमपरा पाधारी तो वहां के लोग बिटेन के लोग जो है सविधान के परती बहुत जागरूख है और जो भी परमपरा समाज में बनता है नया कुछ बनता है तो उसमें वह चेंज कर देता है अरता तिसले जीवित सविधान उसको कहा गया है जीवित सविधान का मतलब यह हुआ कि जहां पर परमपरा धार पर वहां पर नियम लाग आपको drin होते रहाता है जो भी जैसा भी सासन पर वगस्ता है कि अराम से परिभरतन हो जाता है दूसरी बातल लगतार परिवर्तन फर होता है समय के अनुसर। जब भी समय के अनुसर्ज जो भी कोई ऐसा लगा कि समधान में हम को जो है सा नहीं होना चाहिए तो वहाँ पर लोग परिवर्टन कर देते हैं, इसलिए वहाँ के सविधान को जीवित सविधान के नाम से जाना गया है, जबकि USA का सविधान आपको 1787 में बना था, जबकि 1776 में आप सभी जानते हैं कि 1776 में जो है अमेरिका सोतंत्रो और 1787 में लगवाई 11 साल बाद वहाँ आप इंडियन कंसिट्यूशन बना और रूस का सविधान आपको 1917 में बना था, चीन का सविधान आपको 1949 में और भारत का सविधान आप सभी जानते होंगे कि उसको अंगिकरित किया गए 26 नॉबर 1949 को लेकिल नागो किया गए 26 जनवरी 1950 को आधी बहुत सारे तेसों का समझे उसके बाद हम लोग आते हैं कि देखिए अब EUSA के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं वहां पर लगबग EUSA में हमारे यहां 29 राजय है, EUSA के सविधान में लगबग 50 राजय है, लेकिन हम लोगों से थोड़ा सा भिन हैं क्योंकि हमारे हैं संसाधिय परनालिय वे अभी उन्तिस राज है लेकिन अभी जमू का समीरवाला जो भी बाद हुआ है उसके अनुसार हम बरतमान में कहेंगे कि हमारे यहां लगवक कितना 28 राज हो गया है और 9 केंदर सासीत पर देश हो गया है तो यहां पर क्या कहता है कि सभिधान यहां इवेसे के बारे में कहता है कि उएसे जो है पचास राज से मिलका लिखीत और सबसे चोटा से भ्यानुआ कर लिखीत है लेकिन सबसे चोटा है मातर साथ एक्ठ है बताये हैं आपको यह अधिया चात्मक सासन पर नाली वाला देश है और यहां पर अधिया सासन पर नाली क्या होता है आपको उपर बता है अभी इस वीडियो उसके बादे ब्रिटेन का अगर बात करें तो ब्रिटेन जो है संसाधिय पर नाली वाला देश है लेकिन ब्रिटेन में एक हडी सासन वेवस्त है उसके बाद देखीगा आगे क्या कहता है कि अमेरिका में पचास राज का संग है, हमारे यहां जो, वहां पर हम लोग जैसे 29 राज है, 28 राज या 7, 9 केंदर सासीर पर देश, लेकिन अमेरिका में 50 राज का संग है, और केंदर में जैसे राष्ट पती हुआ, और राज में कौन हुआ, गवर्नर, वहां का सर्वुचपद पर धारन करत है, भारत का उल्टा है अमेरिका में, भारत में हम बोले तो लिखी तो है, यहां पर भी लिखी थे, अमेरिका में भी लिखी थे, लेकिन कुछ चीजे उल्टा है, जैसे हम लोग यहां पर क्या करते हैं, कि राज को मिला कर एक संग मनाया है, जैसे पूरे राज को मिला कर सं सभी राज जी इसा नहीं है वहाँ पहले राज बना और संग बना, सबसे पहले संग से संग से पहले लेकिन US में बनाकर अमेरिका में दोहरीनागरिक आथ cuidado कीँए अमेरिका धूमleness उसका तो एक नागरिकता है ही उसके बाद जो अन्य राज में रह रहे हैं फिर उसका एक और नागरिकता हुआ इसलिए वहाँ पर अमेरिका में कौन सा नागरिकता है दोरी नागरिकता है अमेरिका सविधान में केवल साथ अधारा भी आपको बता एक जिसको बोलते है अनु सविधान के सरवचता है नहीं भारत में सविधान के सरवचता है जो हमारा इंडियन कंसिट्यूशन कहेगा जो हमारा भारतिये सविधान कहेगा भारतिये सविधान के अनुसार ही पूरे संसद लोकसभा हो राजसभा हो या राष्ट पती हो या गवर्णन जो भी पदो वो के लिए हमारे भारत में सबसे ज़्यादा जो सरवुजता है वो है किसका सविधान का क्योंकि नुकूल कोई काम कर सकते हैं तो इस तरह हम कर सकते हैं कि अध्याशात्मक परनानी वाला देस से यह चालत मक आपको बता आभी क्या होता है स्विटिजरलन का सविधान के बात कड़े तो स्विटिजरलdist नहीं ज्यद़ छोटा सविधान हो आका और नहीं ज्यद़ बारा छोटा मतलब USA भी जैसा नहीं है जैसे USA में तो महतर साथ फend साथ जो है एक्ठ है और बारा का मतलब यह नहीं कि भारत जैसा भी नहीं है, कि भारत में 395 अनुछेद मूल सभिधान में, अभी तो बढ़क 665 के लगव में बरतमान में हो गया है, तो उतना बारा भी नहीं है, उतना छोटा भी नहीं है, मतलब बीच बीच में कहा है, स्विट जल्याण का में समय के नुसार संसोधन करना बहुत मुश्किल है क्योंकि वहां पर जोupidhan है वह एक बार जो बिनादिया सो बना दिए उसमें चेंज करना बहुत मुश्किलाकर हमारे भार Het का सभन में नचिद्धान कर सकते हैं जैसे अभी सबसे पहले संसोधन में अग्याrest तो उस समय से लेकर अभी तक बहुत सारे संसोधन हो चुके हैं तो हमारे भारत के सविधान में समय का अनुसार हम संसोधन कर सकते हैं लेकिन सुजियालन में नहीं तो इसलिए हम अपने भारत के सविधान को लटीला सविधान के भी नाम से जानते हैं कोपी पेष्ट है हमारा सविधान अन्य देशों के अन्य देश के जो भी बात है ब्रिटेंस कुछ ब्रिटेंस से कुछ अमेरिका से कुछ दक्षीन अबिरिका से कुछ आयर्लेंड से अन्य देशों से जो है जो हमारे जरूरत के चीज़े थी वह हमारे महापुरुसों ने उन को लिखने का काम किया तो उन लोगों की भागेदारि इसमें है तो इस तरह से हम कह सकते ही कि हमारा सविधान भारत का सविधान लचिला है लचिला सविधान न kokp sotto Iowa पेस्ट अपने जरुद के हिसाब और से कुछ चीजे और नश से हमारे यहां लाया गया है लेकिन विश्व का सबसे बड़ा लिखीत सविधान हम इसी को कहेंगे उमीद करते हैं यह चीज़े समझ में आभी तक हम लोग ने क्या क्या समझा एक बार इविजन करते हैं परजातंत्र लोकतंत्र डेमोक्रेसी सभी समनार्थी सब्ध है ठीक है और बताये थे यहाँ पर कि ऐसी सा सासन ब्यवस्ता को में लोकतंत्र पजातंत्र डेमोक्रेसी की नाम जानेंगे एक हरी सासन ब्यवस्ता में बताये कि आपको जहां पर सासन ब्यवस्ता का माली केवल एक हो वहां पर एक हरी सासन ब्यवस्ता संघनात्मक केंदर और राज दोनों मिलके करें वहां पर संघनात अधिया चात्मक पर नाली आपको बता है संसदिय पर नाली आपको बता है सविधान का अर्थ बता है सविधान कितने पर करके होता है लिखित और लिखित लिखित में बता है सबसे बारा कौन सा भारत का जिसका लिस्ति दस्तवेज होता है लिखित सविधान करता है और लिख छीक है और उसके बाद भारत के सविधान के बारे में हमने अभी बताया कि भारत का सविधान हमारा लाजीला है समय कर सकते हैं किसी तरह की बदलाव कर सकते हैं और कोपी-पेश्ट है अपने-अपने जरूरत के अनुसार में जो हमारे महाफुर्सों ने अलग-अलग देशों कुछ चीजों को भारतिय सब्धान में लाया है उमीद करते हैं या वीडियो आपको समझ में आया होगा हम यह नहीं कहेंगे कि इससे सभी कुछ पूरा हो जाएगा है लेकिन धीरे धीरे इस चीज को आप understand करेंगे आपको किसी भी चीज को material देने से अच्छा या आपको set बन का जो point रहता है वो आपका समझ आपका समझ बिक्सित है या नहीं वह यह जाड़ना चाहता है तो इस लेक्चर के माध्यम से हमको हम यह उमीद करते हैं कि आपको लोकतंत्र बेवस्था अध्याचात्मक प्रनाली संसदिय प्रनाली एकात्मक प्रनाली सविधान का रूप स सविधान की समझ अन देशों से हमारा सविधान कैसे भिन है इन सभी को तुलनात्मक अध्यान के बारे में आप समझ पाए होंगे कोशिस करते हैं हम और भी लेक्चर देने के लिए तब तक लिए जैहिंद वंदे मात्रम